नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shubh Ya Ashubh में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपनी जन्म तिथि यानी आपने डेट ऑफ बर्थ से कैसे मालूम कर सकते हैं कि आपके भाग्य में घर का योग है या नहीं। बहुत ही अच्छा टॉपिक है और आपके भविष्य के लिए बहुत अच्छा है और बहुत ही आसान है। आपको कुछ नहीं करना, आप एक पेन और पेपर लेके बैठ जाइए और एक बड़ी सिंपल सी कैलकुलेशन कर दीजिए। जैसे ही वो कैलकुलेशन आपकी पूरी होगी आपको मालूम चल जाएगा कि आपकी किस्मत में, आपके भाग्य में घर का योग है या नहीं है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमको चाहिए एक उदाहरण की डेट ऑफ बर्थ। तो मान लीजिए जिस आदमी का हम पता करना चाहते हैं कि इसके भाग्य में घर का योग है कि नहीं, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 23 फरवरी 1999, जिसे हम कह सकते हैं twenty third Feb one thousand nine hundred ninety nine या 1999। अब इसके बाद क्या करेंगे, इस डेट ऑफ बर्थ में जितने भी अंक आ रहे हैं इसको यहां पर ये जो लेफ्ट हैंड साइड में दी हुई है ये एक स्टैंडर्ड loshu grid दी हुई है और आपको क्या बनानी है, अपनी loshu grid बनानी है। तो हम इन अंकों को अपनी loshu grid में भर देंगे। तो चलिए भरते हैं। सबसे पहले डेट 23 थी, तो डेट के आगे 2 एंड 3 नंबर, तो सबसे पहले आया 2 नंबर 2 वाली जगह पे, 3 नंबर 3 वाली जगह पे। इसके बाद अगला आता है मंथ जो है 02 यानी फरवरी का महीना। 0 को loshu grid में काउंट नहीं करते तो केवल क्या बच गया है यहां पर 2 नंबर। ये आ गया आपका एक और 2, दो नंबर दो बार रिपीट हो गया है। इसके बाद ईयर पे आ जाते हैं जो है 1999। तो सबसे पहले आ गया इसका 1, फिर आ गया 3 बार 9, 9 9 और एक और 9। पहली चीज निकल गई, बहुत आसान था। इसके बाद जो अगली चीज हम निकालते हैं वो होता है मूलांक। मूलांक कैसे निकालते हैं कि जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है अगर वो 1 से लेके 9 के बीच में है तो सीधा सीधा मूलांक वही हो जाएगा, पर अगर वो 10 से लेके 31 के बीच में है तो वो डबल डिजिट में है और loshu grid में कोई भी चीज डबल डिजिट में नहीं भरी जाती। तो हम क्या करेंगे, उनके दोनों अंकों को जोड़ देंगे और सिंगल डिजिट में चेंज करेंगे। ये काम तब तक करेंगे जब तक सिंगल डिजिट में चेंज फाइनल प्रोडक्ट हमारा ना हो जाए। तो यहां पर डेट थी 23, हमने कर दिया सीधे सीधे 2 प्लस 3 इक्वल टू 5। अब आप फंसेंगे कहां पर कि कुछ लोगों की डेट ऑफ बर्थ होगी 29, तो हम कर देंगे 2 प्लस 9 इक्वल टू 11, और 11 क्योंकि फिर से डबल डिजिट में है तो 1 प्लस 1 इक्वल टू 2, तो उनका मूलांक क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा।
अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इस मूलांक फाइव को भी यहां पर अपनी loshu grid में भर देते हैं। ये आ गया फाइव। अब इसके बाद हमने क्या निकालना है, इसके बाद हमने निकालना है भाग्यांक। भाग्यांक के लिए हम क्या करते हैं कि जो भी हमारी डेट ऑफ बर्थ है, जो इस केस में है ट्वेंटी थर्ड फेब 1999, इसमें जितने भी नंबर हैं उन सबको जोड़ देंगे और सिंगल डिजिट में ले आएंगे। तो डेट का टू प्लस थ्री, मंथ का प्लस जीरो प्लस टू और ईयर का plus one plus nine plus nine plus nine equal to क्या हो गया थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव क्योंकि डबल डिजिट में है और loshu grid में कैसे भरते हैं हम, केवल सिंगल डिजिट में, तो इसको क्या कर देंगे three plus five equal to eight, single digit में आ गया और हमने इसको अपनी loshu grid में भर दिया, ये आ गया। अब ये जितने भी नंबर मैंने निकाले, देखिए इनको मैंने नीचे लिखा हुआ है बिल्कुल सीक्वेंस वाइज। पहला डेट ऑफ बर्थ से निकला सारे दिन two three two one nine nine, मूलांक से निकला फाइव और भाग्यांक से निकला एट, और यही सारे नंबर मैंने नीचे लिख दिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि इन नंबरों की मदद से आप कैसे पता करेंगे कि आपके भाग्य में, आपकी किस्मत में घर का योग है या नहीं है। सबसे पहला अंक जो घर बनाने के लिए जरूरी है वो होता है नंबर टू। नंबर टू चंद्रमा का अंक है। ये बताता है कि आपका मन कैसा है, घर बनाने के लिए मन है कि नहीं है। इसके बाद जो अगला अंक आता है वह आता है अंक पांच। अंक पांच बुध का अंक है जो बुद्धि को दिखाता है। तो सबसे पहली बात, घर बनाने के लिए क्या होना चाहिए, मन होना चाहिए अंक दो से, और थोड़ी सी बुद्धि होनी चाहिए जो अंक पांच से मिलती है। तीसरी चीज जो घर बनाने के लिए जरूरी है वो है अंक आठ। अंक आठ शनि का अंक है और ये मेहनत करवाता है, जमीन से जुड़ा हुआ होता है। तो अब आपका मन भी है, बुद्धि भी है, मेहनत भी करते हैं, तो घर बनने से कोई रोक सकता है क्या? नहीं रोक सकता। ये तीनों अंक दो पांच आठ पृथ्वी तत्व हैं और ये इंसान की जिंदगी में स्थिरता को दिखाते हैं। स्थिरता मतलब अपने घर को दिखाते हैं। अब इनमें से अगर कोई भी नंबर मिस हो जाता है, जैसे मान लीजिए केवल आठ नंबर आपके पास आता है, तो इसका मतलब क्या होगा कि आपके पास घर तो होगा पर वो किसका होगा, बाप दादा ने दिया हुआ घर होगा। अब सपोज कीजिए आपके पास अंक पांच मिसिंग है, तो आपका मन भी है, मेहनत भी करते हैं दो और आठ से, पर अंक पांच से बुद्धि नहीं है, तो क्या घर बना पाएंगे? नहीं बना पाएंगे। और तीसरा अंक अगर दो मिसिंग हो जाए तो आपके पास बुद्धि भी है, मेहनत भी करते हैं, पर बनाने के लिए मन नहीं है, तो आप घर नहीं बना पाएंगे। अब अगर इनमें से कोई भी अंक आपकी जन्मतिथि में नहीं है तो आप एक छोटा सा काम कीजिए, आप मुझको एक मैसेज कर दीजिए कि ये अंक हमारी जन्मतिथि में नहीं है। मैं आपको बताऊंगा को कि उस अंक की कमी को पूरा करने का उपाय क्या होता है। पर आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, एक काम जरूर कीजिएगा कि सवाल करने के बाद कम से कम 24 घंटे के अंदर मैं जवाब देता हूं, इतना वेट कीजिएगा। बहुत सारे मैसेज आते हैं और मैं लाइन से जवाब दिया करता हूं। जवाब मैं केवल उन्हीं लोगों को देता हूं जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया रहता है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट में पूछिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिए, ताकि ऐसे वीडियो हम आपके लिए लगातार लाते रहें। अगले वीडियो तक के लिए राधे राधे।